नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, एक खास वीडियो आज हम आपके सामने लेकर के आए हैं। लोग रत्न पहनते हैं और मनमाने ढंग से पहन लेते हैं। अब किसी के पास में वो जाते गए, वो पूछते गए, जी मेरी राशि फला राशि है, मेरी तुला है, कुंभ है, मीन है, मेष है, और उस राशि का स्वामी जो भी होता है उसका रत्न बता दिया जाता है। लेकिन वो धारण करना उचित नहीं है, उस प्रकार से धारण करना उचित नहीं है। रत्न अगर पहनना हो तो प्रामाणिक जन्मपत्री बने और जन्मपत्री बनने के बाद में उसमें जो शुभ ग्रह होते हैं, लग्नेश है, पंचमेश है, नवमेश है, त्रिकोण के मालिक हैं, केंद्र के मालिक हैं, कहाँ कौन सा ग्रह वीक है, कहाँ कौन सा बलवान है, उन सब को देखने के पश्चात निर्णय किया जाता है कि आपको जो है अमुक रत्न पहनना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं होता। जोहरी के पास चले जाते हैं, जी मुझे पन्ना दे दीजिए, मुझे नीलम दे दीजिए, मुझे हीरा दे दीजिए, मुझे मूंगा दे दीजिए, पुखराज दे दीजिए, जो भी है वहाँ जाकर के आप लोग मांग लेते हैं, लेकिन और उसको जड़वा भी लेते हैं। जिस भी धातु में आपको जड़वाना होता है उसको आप जड़वा भी लेते हैं, चाहे वो सोना है, चांदी है, तांबा है, पंचधातु है, प्लेटिनम है, आप उसको बनवा भी लेते हैं और आपको ये पता है कि ये ग्रह, ये रत्न अमुक ग्रह का है और उस ग्रह का जो वार होता है उस वार में भी आप उसको पहन लेते हैं। लेकिन भूल कहाँ होती है? सबसे पहली बात, जन्म कुंडली के आधार पर, लग्न के आधार पर रत्न पहने जाते हैं और वही हमें जीवन के अंदर लाभ देने वाले होते हैं। देखिए, कुंडली कहीं कहीं भी घूम सकती है और घूमने के पश्चात वहाँ पर सर्वे त्रिकोण नेतारो ग्रहाः सुफल प्रदाः पतयस्त्री सड़ायानाम यदि पाप फल प्रदा। आपकी राशि कुछ भी है और वो राशि अगर षष्ठेश है, वो राशि का मालिक षष्ठेश है, अष्टमेश है, तृतीयेश है या एकादश का मालिक है, तो आप कितना भी ऊंचा और कितनी भी कीमती जो है मूल्य के अंदर आप रत्न पहन लीजिए, वो लाभ नहीं करेगा, वो नुकसान ही देगा।
तो ऐसी स्थिति के अंदर जो शुभ फल देने वाले ग्रह हैं उनका रत्न पहनना चाहिए। जैसे मेष लगन है तो मेष लगन के अंदर सबसे पहले मूंगा है, माणिक्य है और पुखराज है। वृष लगन है तो वहां पर हीरा है, पन्ना है और उसके पश्चात वहां पर नंबर आता है नीलम का। मिथुन लगन के अंदर पन्ना और उसके पश्चात जो है शनि का रत्न अर्थात नीलम और हीरा आता है। तो हर लग्न के पलटने पर हमारे जो है रत्न बदल जाते हैं। तो पहली बात तो ये है, बिना जन्म पत्री के रत्न मत पहनिएगा, केवल नाम राशि से रत्न मत पहनिएगा। और नाम राशि की बात भी ये है, जरूरी नहीं है कि आपका नाम वही है जो जन्म कुंडली के अंदर निकला था, क्योंकि जन्म के समय पर जो नाम अच्छा लगा वही नाम हमने रख दिया, तो वो राशि हमारी निश्चित नहीं है। हर राशि का एक महत्व होता है और हर राशि जन्म के नक्षत्र के आधार पर निकलती है और उसके आधार पर हमने रत्न पहन लिया, लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए। कुंडली के आधार पर जो शुभ ग्रह बन रहा हो उसका ही रत्न हमको पहनना चाहिए। दूसरी बात यह है कि जब भी आप रत्न पहनते हैं, सीधा जौहरी के पास में गए, रत्न खरीदा, बनवाए और आपने धारण कर लिया, तो धारण करने मात्र से कुछ नहीं होगा। आपका मोबाइल है, जब तक आप उस मोबाइल के अंदर चार्जिंग नहीं है तो मोबाइल कितना भी महंगा क्यों ना हो वो आपके काम नहीं करेगा, उसमें आवाज़ नहीं आएगी, आप ना सुन सकते और ना आप फ़ोन कर सकते, क्योंकि चार्जिंग ख़त्म हो चुकी है। तो इसी तरह से प्रत्येक रत्न की प्राण प्रतिष्ठा होती है और प्राण प्रतिष्ठित रत्न अगर आप पहनते हैं तो वो आपको जीवन के अंदर लाभ देंगे, फायदा देंगे, आपकी कामनाओं को पूर्ण करेंगे, आपके भाग्य को उन्नत करेंगे और आपके सारे कार्य पूर्ण होंगे। लेकिन अगर वो चार्ज किए हुए नहीं हैं, यानी प्राण प्रतिष्ठित नहीं हैं, जिनको सिद्ध करना भी कहते हैं, अगर ये नहीं हैं तो फिर वो जो है काम नहीं करते हैं, और काम करते हैं तो अपेक्षाकृत बहुत कम करते हैं। आप कहते हैं मैंने तो ये भी पहन लिया, वो भी मेरे काम नहीं किया, वो भी पहन लिया, वो भी मेरे काम नहीं किया। अरे भाई, मात्र केवल आपने तो पत्थर पहना है, रत्न तो वो जब बनेगा जब प्राण प्रतिष्ठित हो जाएगा। और प्राण प्रतिष्ठा के लिए हर रत्न के लिए उसी ग्रह के ग्यारह हजार मंत्र जाप करने होते हैं या करवाने होते हैं।
दस परसेंट उसका हवन करना होता है, यानी ग्यारह सौ आहुतियाँ उसकी देनी पड़ती हैं और फिर उसकी प्राण प्रतिष्ठा की जाती है। तब जाकर के वो आपके जीवन में कुछ काम कर सकता है, अन्यथा वो काम नहीं कर सकता। और आप ये सभी रत्न, प्राण प्रतिष्ठित रत्न आप हमारे संस्थान से ले सकते हैं। इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के सबसे पहले ये निर्धारण कीजिए कि हमें रत्न कौन सा पहनना है। और रत्न जब आप हमारे संस्थान से लेंगे तो उसको प्राण प्रतिष्ठित करके और विधिवत उसकी सारी जो है जितनी भी अर्चना है, पूजा है, वो सब कुछ करके आपको दिया जाता है। बाकी और भी कुछ जानकारी के लिए अगर आपको आवश्यकता है तो इन्हीं नंबरों पर संपर्क करके अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं हैं वो अर्पण करें। और आप जो भी जानना चाहते हैं वो किसी भी संबंध में है वो आप जान करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. देवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी website है W W W dot Shree Vashishth dot com.